करने वाले हैं लास्ट वीडियो में यहां पर आपको दिखाय था कि ट्रपल यह क्या होता है और सारी चीजों को मैंने वहां पर कंप्लेट किया था अगर आपने वीडियो को नहीं देखाए तो वीडियो को जरूर देखें और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करना बिल् तो टॉपलोजिय दिजाइन करने के लिए हम क्या करते हैं यहां पर आप चाहें तो एक राउटर में भी बातक है इसके वाद क्या करते हैं तो यहां पर कनेक्शन लगा देते हैं इसके बाद हम राउटर पर अपना आई-पी कन्फिग्रेशन कर देते हैं तो आई-पी कन्फिग्रेशन यहां पर कर देते हैं इनेवल कॉन्फिक्टी और इंट्रफेस एफेस 0-0 है मेरे केस में आई-पी अड्रेस डालते हैं यहां पर 192.168.10.1 इस तरीके से मैंने यहां पर आई-पी कन्फिगर करा दिया है इसके बाद अपने पी-सी पर आई-पी कन्फिगर करा देते हैं तो पी-सी पर चलते हैं और यहां पर वही आई-पी में डाल देते हैं कौन सा 10.2 अब देखते हैं आगे का प्रोसस क्या करना है तो आगे हमें router पे configuration करानी है पहले तो router पे हमें क्या configuration करानी है, तो वो देख लेते हैं। router पे हमें ये configuration सारी करानी है, AAA New Model, AAA Authentication, Enable, Default Group तो यह command सारी आपको यहाँ पर run करानी है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर सबसे पहले तो एक बार exit कर लेते हैं और यहाँ पर चलाते है AAA New Model, AAA Authentication, Enable, Default Group, Radius तो यह हमने यहाँ पर command चला दी radius क्या होता है? radius एक protocol होता है इसकी हम आगे बात करेंगे इसके बाद चलते हैं AAA Authentication और Authentication के बाद मैं यहाँ पर Login Default Login Default Group Radius तो यह command हमने यहाँ पर run करा दी इसके बाद चलते हैं AAA Authorization AAA Authorization Login Default Login Default Pro Radius तो यह command भी हमने रन करा दी इसके बाद हमें radius server जो बना रहे हैं तो यह हम radius server के बाद में क्या डालेंगे? हमारे server का IP address डालेंगे तो हमारे server का IP address हमारे case में क्या है? 192, 168 और 10.4 है इसके बाद आप यहाँ पर एक key यानि एक क्या सकते हो कि आप एक password बना रहे हो तो वह आप कुछ भी डाल सकते हो वह आपके उपर है तो मैं यहाँ पर अभी जो है awesome डालना हो रहे है ठीक awesome बना दिया हमने इसके बाद हम host name अपना change कर लेते हैं तो हमारे router का host name अप change कर रहे हैं तो कुछ भी वैसे कर सकते हो आप नहीं करना तो नहीं भी कर सकते हो आपको ऐसी कोई problem नहीं है तो हम host name CCNA कर लेता है ठीकmor है हमने यह CCNA को host तो इस तरहाएं यह सारी आप्रोड किया कर आना हिए कुछ आपको राउटर करना है चृटर पर जाना है इह शारी सर्वर पर जाने के बाद आपको 191 001block करको करने के बाद यहां पर आपका क्लाइनट का नेम लिख Tack यहां पर सकते हो जैसे मैं यहां पर यूजरियम पासवर्ड करना चाहते हैं तो असिक PacWD दे देता हूं इसको 12345 और add कर लेता हूं एक दूसरा यूजरनेम करता हूं मैं admin 2 और password 123 यहां पर हम वही कर देते हैं 54321 और add कर लेते हैं तो हमने admin1 और admin2 यहां पर बना दी हैं इसके बाद हम इसे cut कर देते हैं अब चलते हैं अपने PC में और remote टेकर देखते हैं तो remote लेने के लिए क्या करेंगे यहां पर टेलनेट इस्पेस 192.168.10.1 है यूजरनेम पूछ रहा है आपके तो हमने यहां पर admin1 दिया था 12345 और एंटर कर देंगे यहां ठीक है तो देखिए यहां पर आपका क्या है remote आ गया है तो इस तरीके से आप जो है यहां पर remote ले सकते हैं अब दूसरे वाले पर हम क्या करते हैं हम चलते हैं क्योंगे command prompt पर और यहां पर चलाते है telnet space 192.168.10.1 और यहां पर अब डालते है admin और 2 पासवर्ड यहां पर डाल लेते हैं पासवर्ड 54321 तो देखिए इस पर भी remote आ गया तो इस तरीके से आप सारी confession जो है वो कराके और आप server बेस्ट कर सकते हैं अभी जो हो रहा है कहां से आपक अच्छे से clear हो गया होगा